सो हेई गाइज दस इस कैफी इन वाचिंग टैनल अफ लूप चैनल तो बेसिकली गाइज आज की वीडियों बात करने वाले हैं फोन पे के टैक्स सेविंग फंड के बारे में बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट करते हैं कि भाइस के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना करे क्योंकि आपके लेक्स से आप ज़्याद मोटिवेशन मिलता है तो इसके लिए जो आप अपना फोन पे अपको ऑपन कर लिजा अगर आपके पास नहीं है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करने के ही दिख जाएगा टैक्स सेविंट का ओप्शन तो आपको यहां पर जो है इस पर क्लिक कर लेना है तो अभी बैनर में उपर में ही चल रहा तो जस्ट इस पर आप जाके क्लिक कर लिजे टैक्स सेविंग फंड आखिरकर है कि आपको एक छोड़ा समसार्व में समझाते हैं आपने कहीं न कहीं तो यह चीज सुना होगा mutual fund के बारे में सुना होगा फेटियम का ही mutual fund चलता है बहुत सारे प्लैटफोर्म है उनका mutual fund पर चलता है तो basically mutual fund जो है वही चीज को यहां पर tax saving fund का नाम दिया गया है यानि कहने के मतलब यह है कि एक दरब से mutual fund का ही काम है अब mutual fund क्या होता है यह आप जो है अगर डीटेल में जाना चाहते हो तो मैं वीडियो बना दूंगा अगर आप बोलोगे तो लेकिन mutual fund यह होता है कि किसी पैसे को जो है तीन से चार साल के लिए सिक्रेट अमांट को आप रख देते हो डिपोजिट कर देते हो उसके बात जो इसमे यहां पर चीजियों को हाईलाइट किया गया है जिसको आपको समझा काफी जरूरी है सब्से पहली है respected dollars 46,8 in five minutes यानि कि इतना को 5 minutes रेहरे बचा सकते हो सबसेशा कि पहली बात यहां पर बोला गया है कि हाइए रिटरंस देन FD और PPF यानि कि पता होगा कि बैंकों में फिक्स डिपोजिट होता है RD होता है recurring deposit होता है उससे जो है इसमें जादे higher returns आपको देख में को मिलेगा अलांकि जो FD होता है RD होता है उसमें क्या होता है कि आपको 7% something का return मिलता है लेकिन यहाँ पे क्या होता है mutual fund ऐसा platform होता है जो आपको 14 से लेके 15% तक का returns provide करता है तो यहाँ पे एकदम सही लिख्या है कि higher returns मिलेगा आपको FD और PPF के मुकाबले है उसके बाद क्या है कि shortest lock in period यानि कि shortest इसका lock period जो होता है अपको FD हो गया और RD हो गया वो सब जो है एक छोटे duration के हिसाब से रहता है कि वो आपका चलेगा तो साल भर का चलता है किसी का 6 महिना चलता उस चलता है लेकिन यहाँ पे कहने का मतलब है कि shortest lock in period यानि कि तीन एर तक का यहाँ पे सबसे minimum यहाँ पे locking period रहता है उसके बाद कह है start as low as 500 यानि कि आप जो स्टार्टिंग mutual fund का फोन पे में जो कर सकते हैं वह 500 रुपया से कर सकते हो ठीक है तो यह काफी अची बात हो जाती है कि लोग 500 रुपया से इदर जाना उधर जाना लेकिन यहां पर क्या है इसमें 100% पेपर ले से आपको कोई भी पेपर की जरुवत नहीं पड़ेगी यान की कोई भी साइन वगारा कुछ का जरुवत आपको नहीं पढ़ने वाला है उसके बात क्या है यह 100% सिक्यूर है आपको एकदम सिक्वरेटी यहां पर अच्छा मिलेगा उसके बात क्या है इंस्टेंट रिसीट मिलेगा मान के चलो अभी आपने मान के चलो 500 रुपया का यहां पर आपना जो है मिच्वाल फंडम इन्वेस्ट किया तो यहां पर आप जैसे यहां पर क्लिक कर लेजएगा तो यहां पर छोटा सा चार्ट आता है जिसमें आप बताया गया कि हाओ मस्डू यू वांट टू इन्वेस्ट इसमें यहां पर लिखा है कि आप यहां पर सेक्षन एटी सी के थुरू एक लाग पचास जार रुपया तक इमांट का ही यहां पर मीज्टाल फंड में इन्वेस्ट कर पाते हो जो की मिनिममम इमांट यहां पर 500 रूपया से स्टार्ट हो जाता तो जस्ट हम एक्जामबल करें यहां पर 500 रूपया ही लिख लेते हैं 500 आप जैसे लिख लिजएगा उस हिसाब से ह hmपे आपका टैक्स पांसो पर click किया, उसका पाइजस just continue पर click कर लेते हैं, continue पर आप जैसे click कर लिजगा तो यहीं से main आपका खेल स्टार्ट होता है, यहीं से आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, यहाँ पर देखें, दो यहाँ पर mutual fund को यहाँ पर prefer किया गया है, एक है आधेते बिल्ला, Sunlife और जुड़ते हो जिसमें 3 साल का आप अगर लॉकिंग सिस्टम रखते हो तो आपको 14.12% का यहां पर प्रॉफिट हो जाएगा उसके बाद अगर मान के चुल अगर आप आदित बिल्ला से 5 येर का रिटरंस रखते हो तो आपको 18.41% का यहां पर प्रॉफिट हो जाएगा उसके बाद अब देख सेकते हो फंड साइज हाभी यानि कि आदित बिल्ला में कितने जितने भी लोग जो फंड लगा के रखे होंगे उनका कैलकुलेशन एक है तो उनका कैलकुलेशन है 8,599 करोड रूपिया का यहां पर mutual fund में invest यहां पर किया गया है तो यह आपका आदित बिल्ला का हो गया लेकिन अब यहां पर थोड़ा सा और डीटेल में जब जाओगे तो आपको थोड़ा यहां पर चार्ट बगार भी मिलता अगर आपका नौर्मल किसी बैंक में खाता खुला हुआ है तो सेविंग अकाउंट में अगर आप 500 रूपिया को अगर 3 साल तक रखते हो तो आपको वहां पर सिर्फ हो सिर्फ 4% का return मिलेगा जो कि 562 रुपया होता है आपको यहाँ पर दिख रहा है आप यहाँ पर चार्ट में देख सकते हो 4% यहाँ लिखा हुआ है जिसमें आपको 4% return मिलेगा उसको 3 साल रखो गो तो 562 मिलेगा उसके बाद क्या है fixed deposit जो कि bank में होता है तो आपको यहाँ पर मलब एक तरीके से दिखा रहा है कि आधित अबरिल्ला यहाँ पर कितना जादे यहाँ पर powerful है यानि कि कितना highest return आपको देता है वो एक चीज़ दिखा रहा है जो कि अजबन करके दिखा रहा है तो यहाँ पर मान के चलो fixed deposit बैंक में भी fixed deposit होता है बहु सारे लोग करवाते हैं तो उसमें क्या है अगर तीन साल के लिए अगर आप 500 रुपया को fixed deposit में रखोगे तो आपको 8.28% के हिसाब से 634 रुपय यहाँ पर मिलेगा उसका बात क्या है उसका बात देखिए PPF है बहु सारे लोग PPF भी करवा के रखते हैं जो आदित बिल्ला का फंड है उसमें अगर तीन साल के लिए अगर आप 500 रुपया को रखते हो तो आपको return मिलेगा 14.12% जो की होता है 743 रुपया के हिसाब से तो इस तरीके से calculation दिया है एक comparison क्या है कि आप normal saving में रखते हो mutual fixed deposit में रखते हो PPF में रखते हो उससे कितना जा चार्ट के आपको यहां पर profit मिलेगा benefit मिलेगा वह एक चार्ट के जरी यहां पर बताया है तो minimum तीन यहर था अगर हमें इसे पांच यहर करते तो आप देख सकते तो 18.41% रिटन है अगर 10 साल के लिए करते हो तो आप भी आपको 18.34% यहां पर मिलता है तो एक तरब से यह जिसको आपको देख करके यह चीज़ पता चल गया कि भाईस में रिटन्स जो है काफे अच्छा मिल जाते हैं उसके बाद देखो ICICI का है तो ICICI में तीन साल का रिटन रिट है 13.41% पांस साल के रिटन है 14.86% फंड साइड यहां जो चल रहा हो है 6192.72 करोड का यहां पर उस साथ देखा जाए तो यहां पे अदिद ब्रिल्ला का तीन इЙर का जहो है 14.12% मिल रहा है और तीन अधिक आपको पर 18.21% मिल रहा है उस शीचाफ से आधित ब्रिल्ला यहां पर आपको जादे बंईफिट देगा तो जस्ट आप आदेद ब्रिल्ला के साथ ही बढ़ना तो जस्त यहां पर invest नॉप पर क्लिक कर लिजेगा, इन्वेस्ट नॉप पर क्लिक करने के बाद यहां पर option आएगा आएगा आपको pen card डालने का, तो जस्त यहां पर आगे का process सिंपल है आपको बता देते हैं, उसके जस्त आप pen का डालोग यहां पर verify pen पर क्लिक कर लिजेगा, उसके बाद जैसे आप phone pay में recharge करते हैं, उसी तरीके से आपके bank के साथ पैसा कट जाएगा, और पैसा कटेंगे साथ जो है 500 रुप आपके received मिल जाएका mutual fund investment का, और आपका 500 रुप जो है mutual fund में इस तरीके से जो है invest हो जाएगा, तो अगर मान के चलो आपने एक बार 500 किया, फिर मान के चलो आपके पास 500 रुप फिर आता है, तो फिर आप आओ इसमें आर इन्वेस्ट रमांट में 500 रुप लिग देना, फिर उस तरीके से जो है पैसा कोई खटा करते जाना, और इस तरीके से जो है यहाँ पे जो tax saving निकाला फोन पे ने, इस तरीके से जो यह work करता है, बहुत सारे लोग का मन में confusion था कि भाई यह नया ख्याची जा गया tax saving fund, रखते हो, पांस साल के लोग्चेन रखते हो तो आपको हाइस हाइस हाँ पे रिटन मिल जाता है तो ही त्याज की वीडियो को पता ना था कि फोन पे का जा हिंद, जा भारत